Hello friends, INVESTFOREVER में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और हम आज की डेट में बात करने वाले हैं CHART OF THE WEEK की। और अगर हम बात करें परसों की डेट में तो यहाँ पर दो तीन वीडियो डाली गई थी। इन वीडियो को होप आपने देखा होगा, तो अच्छे खासे रिटर्न आपको यहाँ पर मिल सकते हैं। एज वेल एज हम बात करने वाले CHART OF THE WEEK में एक पर्टिकुलर स्टॉक से रिलेटेड जिसका नाम है AU SMALL FINANCE BANK। तो AU SMALL FINANCE BANK की बात करें तो देखिए, अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि निफ्टी ऑलरेडी 18,000 पे यहाँ पर टच कर चुकी है। ओके, अगर बात करें सेंसेक्स भी यहाँ पर सिक्सटी थाउजेंड के आसपास यहाँ पर टच कर चुका है। और यहाँ पर कुछ सेक्टर ऐसे हैं, कुछ स्पेसिफिक सेक्टर ऐसे हैं जो कि बहुत ज़्यादा यहाँ पर चल चुके हैं और कुछ सेक्टर ऐसे हैं जो बिल्कुल भी नहीं चले। और यहाँ पर अब पैसा इन्वेस्ट करना एक समझदारी की बात होगी, जिनमें से बैंकिंग सेक्टर एक काफ़ी बेहतरीन है, जिसके अगर बड़े-बड़े स्टॉक्स हैं उन्हें तो हमें चुनना ही है। अप, जैसे कि आपके पोर्टफोलियो का कम से कम टेन टू ट्वेंटी परसेंट यहाँ पर डालिए और उसमें टेन टू ट्वेंटी परसेंट में से भी उसमें से दो दो तीन तीन परसेंट अलग अलग स्टॉक्स में यहाँ पर डाल के रखिए, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर में डाल के रखिए। कुछ छोटे बैंक्स में भी आप यहाँ पर अप्रोच कर सकते हैं, जैसे कि सरकारी बैंक में एस बी आई या फिर दूसरे सरकारी बैंक अगर जिनके रिजल्ट अच्छे खासे इस बार आएंगे तो उन और अच्छे खासे लेवल पर मिल रहे हो स्विंग ट्रेडिंग के पर्पज से as well as long term के पर्पज से आप इस तरीके से आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो AU SMALL FINANCE BANK is one of them, one of the bank जो कि उस कैटेगरी में आ रहा है इस टाइम। तो उससे रिलेटेड हम यहाँ पर बात करेंगे। ओके, क्या चार्ट पैटर्न बन रहे हैं उससे रिलेटेड यहाँ पर बात करेंगे। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े रिक्वेस्ट करूंगा हमारे चैनल INVESTFOREVER जो आपका खुद का चैनल है इसे सब्सक्राइब करें, शेयर करें फैमिली फ्रेंड्स के साथ, ताकि इस तरीके की वीडियो आपको डेली बेसिस में मिलती रहे। यहाँ पर बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, कोई पैसे नहीं लिए जाते, किसी तरीके का ज्वाइन बटन नहीं है। सिंपली आपको गो थ्रू करना है इन वीडियोस को, जाके देखिए, कमेंट करिए कोई क्वेश्चन हो तो, एज वेल एज हमारे हर एक वीडियो को लाइक जरूर जरूर कर दिया करें। सो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं और जानते हैं सबसे पहले कुछ नेगेटिव न्यूज। यहाँ पर AU SMALL FINANCE की अगर बात करें, थ्री वीक्स पहले की यहाँ पर एक न्यूज थी, behind the abrupt plunge in AU SMALL FINANCE BANK share. मतलब क्या है कि यहाँ पर इनके टॉप एग्जीक्यूटिव है जो, ओके, अगर बात करें उनमें से एक के बाद एक यहाँ पर तीन, uh, दो या तीन यहाँ पर रिजाइन होते हुए दिखाई दिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं senior level exit haunt AU SMALL FINANCE BANK despite management assurance. तो यहाँ पर uh, इस तरीके से न्यूज पे न्यूज यहाँ पर आ रही थी। जस्ट बिकॉज अगर हम बात करें यहाँ पर AU SMALL FINANCE BANK यहाँ पर अगर हम देखें तो क्रैश होता हुआ दिखाई दिया। यहाँ पर आप देख रहे हैं तो एक क्रैश होता हुआ दिखाई दिया। यहाँ पर अगर हम देखें क्या है न्यूज तो यहाँ पर पता चलेगा the management says the executive quite quit for uh, for the personal reason. Okay, personal reason से, but the resignation have spooked investor and sparked concern uh, uh, about asset quality. Analyst says NPA number seems fine so far, but they seeks more uh, transparency. तो इसका मतलब क्या है? इसका सिंपल सा मतलब है, देखिए कभी भी कोई भी टॉप लेवल का या सीनियर लेवल का कोई भी रिजाइन देता हुआ नजर आता है ना, तो इन that case क्या होता है, इन that case ये होता है कि यहाँ पर से एग्जैक्ट जो हमारे शेयर होल्डर्स है वो घबराते हैं और एग्जिट कर लेते हैं। तो एग्जिट करना वहाँ पर एक समझदारी की बात भी होती है, नो डाउट। बट अगर एक कंपनी है और बेहतरीन कंपनी है, ओके, बेहतरीन बैंक है और उसमें से कुछ रिजाइन होता है तो शेयर गिरता जरूर है, बट थोड़ा से रेजिग्नेशन के बाद यहाँ पर शेयर भागता हुआ दिखाई देता है। सिमिलर कुछ टाइम पहले यहाँ पर आईसीआईसीआई बैंक में होता हुआ दिखाई दिया था, जब इस तरीके की न्यूज आई थी, आ, कुछ फ्रॉड से रिलेटेड न्यूज आई थी, कुछ रेजिग्नेशन से रिलेटेड न्यूज आई थी। इन that case यहाँ पर शेयर गिरता हुआ दिखाई दिया, बट अगेन आज देखते हैं तो यहाँ पर हाईएस्ट लेवल पर वो शेयर बैठा हुआ है। तो थोड़ा सा यहाँ पर टाइम देना होगा, बट थोड़ा सा टाइम देने के बाद तो ये स्मॉल फाइनेंस बैंक में अगर हम बात करें, तीन स्मॉल स्मॉल फाइनेंस बैंक है, उनमें से वन ऑफ द गुड यहाँ पर इन, अगर बात करें यहाँ पर बैंक नजर आता है। आजकल आपने टीवी पे यहाँ पर इस बैंक की एड भी देख रहे होंगे, तो यहाँ पर अच्छा खासा यहाँ पर सब कुछ नजर आ रहा है। आ, और यहाँ पर देखिए घबराने वाली बात तो देखिए STOCK MARKET में है, ओके, रिस्क तो हमेशा रहता ही है, बट स्टिल अगर हम बात करें तो आपको अपने पोर्टफोलियो का इतना सा परसेंटेज देना है किसी भी बैंक, किसी भी स्टॉक्स में कि उसके आने जाने का आपके ऊपर बिल्कुल भी ना फर्क पड़े। और ये बैंक देखिए एक तो अच्छा खासा बैंक है, दूसरी बात न्यूज़ है इस वजह से गिरता गिर रहा है और यहाँ पर आपको एक अच्छे खासे लेवल पर मिल रहा है। थोड़े टाइम बाद अगर आप इस यहाँ पर इस बैंक को लेके देखेंगे तो जब भी यहाँ पर इस तरीके की न्यूज़ आती है ना, शेयर गिरता हुआ नजर आता है, बट उसके बाद जो रिकवरी होती है ना, वो रिकवरी ऐसी होती है। यहाँ पर आप देख रहे हैं जैसे कि ये ये तो अलग रीजन से है, बट मैं आपको बता रहा हूँ एक एग्जांपल के थ्रू कि इस तरीके की रिकवरी आती हुई दिखाई देती है और एक साल में यहाँ पर मल्टी बैगर रिटर्न आपको मिलते हुए नजर आते हैं। तो इस चीज को थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर ये न्यूज आई है, शेयर गिर रहा है, एक अच्छे खासे लेवल पर यहाँ पर आपको मिल रहा है, 200 डीएमए के आसपास मिल रहा है, एज वेल एज यहाँ पर आरएसआई की बात करें 32 के आरएसआई पे मिल रहा है। बेहतरीन यहाँ चार्ट पैटर्न हो रहा है जिससे रिलेटेड हम बात ही करेंगे, बट बिफोर that यहाँ पर कुछ और न्यूज यहाँ पर देख लेते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करें इस पर्टिकुलर न्यूज से यहाँ पर बैंक से, तो देखिए आमिर खान यहाँ पर इसका, आमिर खान एज वेल एज ये जो एक्ट्रेस है यहाँ पर इनकी यहाँ पर ब्रांड एम्बेसडर है एक तरीके से कह सकते हैं। और यहाँ पर हम देखें तो देखिए कंपनी अट्रैक्ट करने के लिए सेवन परसेंट तक इंटरेस्ट एज वेल एज ये सेविंग अकाउंट यहाँ पर फिक्स डिपॉजिट, यहाँ पर और भी कुछ न्यूज़ की अगर मैं आपको बात बताऊं तो यहाँ पर आपको एक न्यूज़ और यहाँ पर दिखाई देगी कि एयू तीन दिन पहले की AU small finance bank issue over forty thousand credit card since inception. तो यहाँ पर अगर बात करें फोर्टी थाउजेंड क्रेडिट कार्ड्स और क्रेडिट कार्ड में भी एक कंपनी अगर बात करें नहीं है। यहाँ पर अगर बात करें कार्ड्स में एक कंपनी डील करती हुई नजर आती है, रिटेल लोन देती हुई नजर आती है, car loan, tractor loan, construction equipment loan, two wheeler loan, commercial vehicle loan. तो ये ऐसे और छोटे छोटे लोगों को ये टा, टारगेट करती हुई नजर आती है, मतलब रिटेल इन्वेस्टर्स रिटेलर्स को यहाँ पर टारगेट करती हुई नजर आती है। तो इन that case क्या हो सकता है, इन that case यहाँ पर इनकी रिकवरी अच्छी खासी होगी और ये शायद आपको H D F C bank की तरह मल्टी बैगर यहाँ पर रिटर्न देता हुआ नजर आए फ्यूचर में। इसके अलावा यहाँ पर देख सकते हैं इनके सारे के सारे लोन से रिलेटेड है। अकाउंट्स की बात करें तो यहाँ पर premium banking, saving, current, term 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 deposit, bank lockers वगैरह, ये सारी की सारी सुविधा यहाँ पर देता हुआ नजर आता है। और यहाँ पर इससे रिलेटेड और भी आपसे जान सकते हैं। तो यहाँ पर बैंकिंग का सेक्टर का अच्छा न्यूज़ भी है, एज वेल एज आगे के टाइम पे यहाँ पर चलने भी वाले हैं बैंकिंग सेक्टर। और निफ्टी जब आगे बढ़ेगी तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पर बैंक को भी भागना ही होगा। तो इस चीज़ को आपको थोड़ा समझना होगा। और जितने और अगर हम बात करें ना यहाँ पर आर ओ सी की, तो एच डी एफ सी बैंक से भी ज़्यादा इसकी आर ओ सी नजर आती है। मार्केट कैप तैंतीस हजार करोड़ की है, छोटा सा यहाँ पर, यहाँ पर अगर बात करें ज़्यादा यहाँ पर मार्केट कैप नहीं है क्योंकि स्मॉल फाइनेंस बैंक है। पी यहाँ पर 28 के पी पे मिल रहा है। यहाँ पर डेट तो देखा ही नहीं जाएगा, ऑब्वियसली बात है, यहाँ पर बैंकिंग का ही काम रहता है इनका, लोन देना लोन लेने का ही काम है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न आपके सामने है, यहाँ पर आप देख सकते हैं मैक्सिमम चार्ट पैटर्न एक रेंज, फिर उसके बाद भाग रहा था शेयर, फिर गिरता हुआ नजर आया जस्ट because of Covid, फिर उसके बाद एक अच्छी खासी वी शेप रिकवरी जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, वी शेप रिकवरी। तो इसी तरीके से अगर हम यहाँ पर कुछ पैरामीटर्स की बात करें तो देखिए यहाँ पर महँगा नजर आ रहा है थोड़ा सा, एच डी एफ सी से ही सीधे कंपेयर करते हैं तो 28 का पी है, यहाँ पर 27 का है। मार्केट कैप में तो जमीन आसमान का फर्क है ही। आर ओ सी की बात करें तो H D F C bank का 6.31 है और इसका 8.99 है, तो ये चीज़ बताती है कि कंपनी अच्छी खासी है, तो थोड़ा सा इसके ऊपर बिलीव कर सकते हैं। रिजल्ट की बात करें तो कंपनी के यहाँ पर देख सकते हैं स्टैंडर्ड लोन रिजल्ट की बात कर रहा हूँ। रेवेन्यू यहाँ पर देख सकते हैं क्वार्टरली बेसिस पे बढ़ते हुए नजर आ रहा है। इस बार के जो रिजल्ट है रेवेन्यू है वो हाईएस्ट एवर है। नेट प्रॉफिट की बात करें वो भी यहाँ पर हाईएस्ट एवर तो नहीं कहेंगे क्योंकि इससे पहले दिसंबर और यहाँ पर सितंबर में भी यहाँ पर अच्छी खासी थी, बट मार्च के कंपैरिजन में देखा जाए और यहाँ पर पेंडेमिक का भी असर था, स्टिल 203 करोड़ रुपए का प्रॉफिट यहाँ पर मायने रखता है। तो इस चीज को भी आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा। इंटरेस्ट इनकम यहाँ पर इनकी बढ़ती हुई नजर आ रही है जो कि अच्छी बात है। यहाँ पर ये तो स्टैंड लोन हो गया। कंसोलिडेट की बात करें तो कंसोलिडेट यहाँ पर देने रखा है, कोई इशू नहीं है। यहाँ पर ईयरली बेसिस पे कंसोलिडेशन की कंसोलिडेट रिजल्ट की बात करें तो यहाँ पर यहाँ पर 2014, 2015, 2016, 2017 तक का यहाँ पर रिजल्ट देख रखा है। स्टैंड अलोन में देख लेते हैं एक बार क्या है, हाँ ये देख लीजिए। तो रिवेन्यू देखिए 2010 से लेके ओके तिरपन करोड़ का रिवेन्यू था, आज की डेट में देखे तो पिछले 12 महीने में 5000 करोड़ के, मतलब कितना 10 टाइम्स यहाँ पर, 10 भी नहीं यहाँ पर बात करेंगे 100 टाइम्स यहाँ पर कंपनी ने यहाँ पर अपने रिवेन्यू बढ़ाए हैं। इंटरेस्ट इनका देखिए 10 करोड़ से यहाँ पर 2500 करोड़, तो ये सारी की सारी ग्रोथ बताती है। नेट प्रॉफिट की बात करें 12 करोड़ का प्रॉफिट यहाँ पर देखिए ग्यारह सौ तिहत्तर करोड़ का प्रॉफिट, तो ये 10 साल में होता हुआ नजर आया। तो मतलब आप समझ सकते हैं कि इस 10 साल पहले किसी ने जो इस बैंक में इन्वेस्ट किया होगा तो इसे कितने अच्छे मल्टी बैगर रिटर्न्स यहाँ पर मिल रहे होंगे। You can imagine through that particular data. अगर बात करें ईपीएस की, 8 का ईपीएस आज की डेट में 38 का हाईएस्ट एवर ईपीएस चल रहा है। रिजर्व्स की बात करें तो रिजर्व्स देख सकते हैं 26 करोड़ के यहाँ पर अट्ठावन करोड़ सौ करोड़ के रिजर्व्स है। बोरिंग यहाँ पर ऑब्वियसली बात है बैंक का काम ही है, जितनी बोरिंग बढ़ेगी उतना ही इनके पास इंटरेस्ट आएगा, जितना इंटरेस्ट आएगा इनके प्रॉफिट में दिखता हुआ नजर आएगा। यहाँ पर अगर बात करें इन्वेस्टमेंट दस हजार करोड़ के आसपास की, ग्यारह हजार करोड़ के आसपास की इन्वेस्टमेंट है। कैश की बात करें सैंतालीस सौ इक्यासी करोड़ का कैश है इनके पास। और यहाँ पर और भी कुछ चीज़ों की बात करें तो जो भी पैसा आता है इनकी बुक में दिखाई देता है, जो कभी नेगेटिव चला करता था 2018 से यहाँ पर देखिए पॉजिटिव। अभी की बात करें पाँच हजार छप्पन करोड़ का यहाँ पर कैश फ्लो है। एज वेल एज यहाँ पर और भी कुछ चीज़ों की बात करें, आरओसी यहाँ पर देखिए 22 की आरओसी है जो कि काफी बेहतरीन आरओसी है। इसके अलावा बात करें प्रमोटर्स की, प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पर देख सकते हैं। प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पर 28.41% है, थोड़ी सी यहाँ पर हिस्सेदारी कम होती हुई नजर आ रही है, जैसे कि बत्तीस से इकतीस हुई, तीस हुई, तीस से उनतीस और अभी अट्ठाईस पॉइंट चार बना। अगर बात करें यहाँ पर एफ I S की, एफ I S की यहाँ पर होल्डिंग देखिए कंटिन्यूटी के साथ बढ़ती हुई नजर आ रही है। थोड़ी सी परसेंटेज इन्होंने कम करी है बट इतनी नहीं करी है, इस चीज को याद रखिए लगभग बत्तीस परसेंट ही है। डीआईएस की बात करें, डीआईएस ने जो बेची है यहाँ पर डीआईएस ने प्रमोटर्स एफआईएस की होल्डिंग उठा ली है, तो ये अपनी होल्डिंग इंक्रीज कर रहे हैं। अगर इन्हें कुछ नेगेटिव लग रहा होता ना तो सबसे पहले एग्जिट करके जाते, लोअर सर्किट में जाता आप एग्जिट भी नहीं कर पाते। और पब्लिक की होल्डिंग और एज ऑलवेज जो अच्छे शेयर्स होते हैं उसमें से यहाँ पर एफ I S D I S उन्हें गिरा के पब्लिक को निकलवा देते, डरा देते और उसके बाद यहाँ पर शेयर उनके घटते हुए नजर आते हैं। तीस से उनतीस हुआ, उनतीस से छब्बीस हुआ, छब्बीस से चौबीस हुआ, फिर से यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आया, बट स्टिल यहाँ पर देखें फिर चौबीस, उन्नीस, अठारह और अभी की बात कर रहे हैं eighteen point three two percent। हर क्वार्टर में इनके रिटेल पब्लिक के जो शेयर होल्डिंग है वो यहाँ पर कम होती नजर आती है। और एटीन में से भी बात करें तो देखिए मोतीलाल ओसवाल 1.05%, यहाँ पर 1.75%, 3.2, यहाँ पर 7-8% की हिस्सेदारी यहाँ पर, तो यहाँ पर कुछ भी नहीं, आपके 10% के आसपास की हिस्सेदारी यहाँ पर बचती है। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पर सोचनी होगी। अब ये बात करते हैं चार्ट पैटर्न की, तो देखिए यहाँ पर काफी बेहतरीन बैंक है। ओके, यहाँ पर अगर हम बात करें अच्छा खासा कंसोलिडेशन हो गया है, सारे बैंक मोस्टली भागते हुए नजर आ रहे हैं, but just because of that particular news ये स्टॉक्स यहाँ पर गिरता हुआ नजर आया और यहाँ पर एक रेंज में यहाँ पर अगर हम बात करें चल रहा है। अब यहाँ पर मैं आपको दिखाऊं तो देखिए ये स्टॉक्स पहले यहाँ पर रुका था, फिर इसके पहले भी यहाँ पर एक बार इसने हर्डल से लेता हुआ नजर आया था, सपोर्ट लेता हुआ नजर आया था, अगेन यहाँ पर इसी पॉइंट पे सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। और यहाँ पर अगर हम चार्ट पैटर्न की बात करें तो मैं आपको दो चार्ट पैटर्न आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले हम यहाँ पर रिसेंट चार्ट पैटर्न, एक छोटा सा चार्ट पैटर्न जो बनता हुआ नजर आ रहा है उसकी बात करेंगे, जो कि अगर हम यहाँ पर देखें तो रिवर्स हेड एंड शोल्डर भी कह सकते हैं या फिर कप विद हैंडल पैटर्न भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर कप विद हैंडल पैटर्न देख लेते हैं, देखिए एक कप है और यहाँ पर एक हिस्सा यहाँ पर हैंडल बना के ऊपर की तरफ निकलता हुआ नजर आएगा और शेयर इसी तरीके से आपको एक अच्छा खासा रिटर्न देता हुआ नजर आएगा। और हम यहाँ पर बात करें आ, कितने परसेंट के यहाँ पर रिटर्न होते हुए नजर आ रहे हैं, तो एक मिनट दीजिए मुझे, तो आपको समझ में आएगा। देखिए ये 49% और यहाँ पर से अगर हम इसे ऊपर रख देते हैं तो आपको पता चलेगी ये हमारे टारगेट्स नजर आ रहे हैं। तो टारगेट कितने नजर आ रहे हैं, टारगेट है ये 1787 का, यहाँ पर मतलब अठारह सौ रुपए के आसपास का ये टारगेट नजर आ रहा है। यहाँ पर देख लीजिए अठारह सौ रुपए के आसपास का टारगेट, जो कि अगर हम रिसेंट से बात करें कितने परसेंट के रिटर्न होते हैं वो हमें एक आइडिया लग जाएगा।
हाँ, यहाँ पर देख लेते हैं। तो देखिए एक ये जो टारगेट है लगभग पैंसठ सड़सठ परसेंट के रिटर्न मिल रहे हैं। एक से सवा साल भी लग गया ना इसे रिटर्न को मिलने के लिए, तो काफी बेहतरीन रिटर्न इसमें मैं अपने अकॉर्डिंग कहूँगा। फिर उसके अलावा एक चार्ट पैटर्न की ओर अगर हम बात करें तो एक चार्ट पैटर्न यहाँ पर भी ये बनता हुआ नजर आ रहा है। ओके, यहाँ पर अगर बात करें एक कप बन रहा है, फिर उसके बाद यहाँ पर शेयर देखिए नीचे जाता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पर इसने फिर दोबारा वो तोड़ने की कोशिश करी, फिर यहाँ पर तो यहाँ पर complex reverse head and shoulder pattern बनता हुआ नजर आ रहा है, जो कि मैं आपको अगर यहाँ से दिखाऊं तो आपको समझ में आएगा। तो देखिए यहाँ पर से एक यहाँ पर इसने ये कप बनाया, कप बनाने के बाद यहाँ पर एक हैंडल बनाया, फिर दोबारा एक हैंडल बना के ऊपर। तो ऐसे में जो टारगेट नजर आते हैं ना, ऐसे में टारगेट और बेहतरीन टारगेट नजर आते हैं इसके, और जो कि आपको और भी बेहतरीन रिटर्न्स देते हुए नजर आएंगे, बट उसके लिए थोड़ा सा और शायद टाइम लग सकता है। यहाँ पर अगर हम देखें तो ये देखिए, तो ये जो टारगेट नजर आ रहे हैं ये कितने के, ये पूरे दो हज़ार इक्कीस सौ के लेवल नजर आ रहे हैं। थोड़ा सा पेशेंट का वेट कर लीजिए, लगभग हंड्रेड परसेंट का आपका पैसा बनता हुआ नजर आ रहा है थोड़ा सा टाइम में। और जब इस तरीके से न्यूज आती है ना, थोड़ा कंसोलिडेट करता है, उसके बाद शेयर एक से डेढ़ साल के अंदर अंदर इस तरीके से रिकवरी करके ऊपर थोड़ा सा होल्ड करने की कोशिश करिएगा शेयर को, थोड़ा और ज़्यादा ही पैसा, पैसा नहीं लगाना, कम पैसा यहाँ पर लगाना है। इस तरीके से अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की भी एक बार हेल्प लीजिए, खुद की स्टडी करिए। आपको मैंने आपको बता दिया है कि इस तरीके से ये चार्ट पैटर्न बना रहा है, इस तरीके की न्यूज़ है और इस तरीके से यहाँ पर पहले भी हो चुका है दूसरे बैंक्स में, और उस, उसके बाद शेयर भागते हुए नजर आते हैं, ऑल टाइम हाई पे वो चल रहे हैं। और ये one of the good bank यहाँ पर नजर आता है, चार्ट पैटर्न यहाँ पर बेहतरीन और अच्छे खासे लेवल पर नजर आता है। बाकी बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर को खुद की स्टडी करनी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना है, यहाँ पर दूसरे वीडियोस को जाके देखना है, कमेंट करना है। So thank you so much, God bless.